नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का palmistry gyan चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको हम बताएंगे कि क्या आपके हाथ में धन कुबेर की रेखा है। जैसे कि आप जानते हैं कि धन कुबेर का नाम लेते ही मन में एक संचार होता है, एक ख्याल आता है कि बहुत अधिक धन की कृपा, माँ लक्ष्मी की कृपा। तो दोस्तों, इस वीडियो को आप पूरा देखें। इस वीडियो के माध्यम से आपको एक नई और रोचक जानकारी मिलने वाली है और ये वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे उसके लिए आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। आइए अपने हाथ की तीन मुख्य रेखाओं को देखते हैं। सबसे पहले ही हमारी ये जीवन रेखा। जीवन रेखा हमारे जीवन के घटनाक्रम के बारे में बताती है। ये हमारी मस्तिष्क रेखा, हम किसी बात को कितनी गहराइयों तक सोचते हैं उसके बारे में बताती है। ये हमारी हृदय रेखा, हम किसी के साथ कितना अटैचमेंट है उसके बारे में बताती है। तो सबसे पहले अपनी हम भाग रेखा को देखते हैं, अपनी किस्मत को देखते हैं, अपने कुबेर को देखते हैं। कहते हैं ना कि कुबेर धन की वर्षा करते हैं। तो जैसे ये हमारा चंद्रमा का क्षेत्र है। चंद्रमा हमारे मन के बारे में बताता है, हमारा मन कितना खुश है, हम किस कल्पनाओं में खोए हुए होते हैं, हमारा विकास कैसे है, हमारे माता के बारे में भी चंद्रमा बताता है। अगर इस चंद्रमा के क्षेत्र से एक भाग रेखा चलती है, ये भाग रेखा, भाग रेखा चपी जहाँ से चलती है उस पर्वत के गुण को लेके चलती है। अब ये चंद्रमा का पर्वत सामान्य रूप से उठा है और वो शनि के पर्वत पर पहुंच रही है, तो इसका मतलब आपके चंद्रमा का गुण जो है शनि के पर्वत पर पहुंच रहा है। ऐसे लोगों का जो विकास है अपने घर से दूर, ऐसे लोगों को लाइफ में स्ट्रगल तो ज़रूर होती है स्टार्टिंग में, लेकिन बाद में उनका समय बहुत अच्छा और बेहतर होता है। आ, कहते हैं कि ऐसे लोगों का जो विकास होता है शादी के बाद या नौकरी के बाद ऐसे लोग तरक्की करते हैं। और इसी के साथ एक रेखा, ये भाग रेखा की एक सपोर्ट रेखा है। कहते हैं ना कि एक बि-, एक बिजनेस के साथ या एक व्यवसाय के साथ एक और रेखा चले तो आपके जीवन में वो तरक्की को दर्शाती है। सबसे पहले जब भी हम अपनी बोली को देखते हैं, वाणी को देखते हैं, तो अपनी हम बुध की फिंगर को देखते हैं। ये बुध की फिंगर, बुध की फिंगर हमारी सन के पहले पोर से बड़ी होनी चाहिए। ये आपकी बुद्धि को दर्शा रही है, आपकी बिजनेस सेंस को बता रही है कि आपके जो बोलने की कला है कितनी प्रवीण है। और यहाँ पर एक फिश का साइन बनता हो, ये फिश की साइन, यहाँ पर पैसे से कोई लेना देना नहीं है। ये आपके बिजनेस सेंस को उत्कृष्ट दिला रही है, सफलता दिला रही है उस क्षेत्र में, नई नई तकनीक को। और ये सन की जो फिंगर है, सन का पर्वत है, समान रूप से उठा होना चाहिए। और यहाँ पे एक मंगल के क्षेत्र से, ये मंगल के क्षेत्र से, मंगल के क्षेत्र से एक सूर्य रेखा निकले, इसको हम बोलते हैं पराक्रम रेखा, साहसी रेखा, हिम्मती रेखा। आपको सारी सफलता दिला रही है। मंगल के गुण को लेके शनि, माफ करना, सन के क्षेत्र में मिलने से शनि के गुणों को वृद्धि कर रही है, उसके पराक्रम को बढ़ा रही है। और यहाँ पर अगर एक फिश की साइन बनती है, ऐसे लोगों को नेम फेम, उपलब्धि, यश, मान सम्मान सब कुछ दिला रही है ये फिश की साइन। और इसी के साथ ये हमारा जो गुरु का पर्वत है, गुरु के पर्वत के ऊपर एक त्रिकोण बनता हो, ऐसे लोग राजनीति में सफलता प्राप्त करते हैं। और एक लीडर की क्वालिटी होती है, पॉलिटिकल में काफ़ी नेम फेम कमाते हैं और किसी भी क्षेत्र में हो नेतृत्व करने की क्षमता इनको करने की माहिर कला होती है इनके अंदर। और ये ऐसे लोग धार्मिक होते हैं, सरकार के साथ इनका काफ़ी बेनिफिट होता है। जिस भी क्षेत्र में हो उसमें नेतृत्व करने की इनकी काफ़ी कला अच्छी होती है और लोगों का सपोर्ट करते हैं और इनको पॉलिटिकल में काफ़ी उपलब्धि मिलती है। और इसी के साथ यहाँ से एक महत्वाकांक्षा रेखा, महत्वाकांक्षा रेखा निकले, ये आपको स्थिरता बनाए रखती है, आपको नीचे गिरने नहीं देती है। और इसी के साथ एक रेखा और इस जीवन रेखा से चले, ये आपके एक के बाद एक सफलता को दर्शा रही है, आपके लाइफ में ग्रोथ को बढ़ा रही है। और यहाँ से एक नीचे की जीवन रेखा से आती हो, ऐसे लोग जो व्यापार करते हैं, बिजनेस करते हैं अपने शहर से दूर, उसके बिजनेस और व्यापार में अपार सफलता दिलाती है। उनका शहर से दूर होके काम काफ़ी बिजनेस अच्छी तरह से उनका आ, चलता भी है और पैसे भी कमाते हैं। और यहाँ से एक बिजनेस रेखा देखते हैं, ये बिजनेस रेखा, इस हमारे बुध के पर्वत पर जा रही है, आपके बुध की एक्टिविटी को और बढ़ा रही है। इसको हम स्वास्थ्य रेखा भी कहते हैं। ये रेखा प्रबल हो तो आपका बिजनेस चमकता है, कारोबार चमकता है, एक के साथ एक बिजनेस और चल पड़ता है। ऐसे लोग पैसे का इकट्ठा करते हैं, बहुत अच्छा व्यापार चलता है। और ये शुक्र का क्षेत्र समान रूप से उठा होना चाहिए। ये आपको सारी लग्जरियस लाइफ देता है, सारे भौतिक सुख प्राप्त करते हैं ऐसे लोग। तो दोस्तों, ये रही आज की हमारी वीडियो। फिर एक नई वीडियो के साथ मिलते हैं और आप सबका पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।